ईशान की शादी के मंडप में भंवर करेगा सभी से शादी होगा और बड़ा बम धमाका। और यहीं पर आएगा सीरियल Ghum Hai Kisi Ke Pyaar Mein में ज़बरदस्त ट्रैक। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ भंवर अपनी पूरी गैंग के साथ मिलके पूरे भोसले इंस्टीट्यूट पर बम फिट कर देगा तो वहीं भंवर ईशान और उसकी पूरी फैमिली को बंधक, बंदूक की नोक पे बंधक बना लेगा। जहां ईशा और शांतनु दोनों वहां पहुंच जाएंगे, लेकिन उन्हें गेट के बाहर ही रोक दिया जाएगा। तो वहीं ईशा अपने बेटे ईशान के लिए बुरी तरह से छटपटा रही होती है और अंदर जाने की ज़िद करती है, जहां भंवर के आदमी उन्हें डराने के लिए एक छोटा सा बम धमाका भी कर देते हैं, जिससे ईशा काफ़ी ज़्यादा डर भी जाती है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहां शांतनु ईशा को समझाने की कोशिश करेगा और कहेगा कि ईशा हिम्मत रखो, हमें समझदारी से काम लेना होगा, जल्दबाजी से नहीं, क्योंकि अंदर सिर्फ हमारा बेटा ईशान नहीं है, हमारा पूरा परिवार है, कुछ स्टूडेंट्स भी फंसे पड़े हैं। भगवान पर भरोसा रखो, अब वही हमें इस मुसीबत से बाहर निकाल पाएंगे। जहां इंदर अपनी बाकी के पुलिस फोर्स के साथ वहां आ जाता है सभी के बुलाने पर, तो वहीं दूर्वा भंवर के कहने पर सभी को दुल्हन की तरह तैयार कर देती है और भंवर के सामने लाके खड़ा कर देती है, जहां सभी को अपनी दुल्हन के रूप में देखकर भंवर काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और सभी की खूबसूरती की जम के तारीफ़ करता है। तो वही भंवर सभी को देख के पागल सा ही हो जाता है और ये सब ईशान से बर्दाश्त नहीं हो पा रहा होता है, क्योंकि ईशान सभी से बेइंतहा प्यार करता है और वो अपनी आंखों के सामने सभी को इस घटिया इंसान के साथ शादी के बंधन में बनते हुए नहीं देख सकता है। तो वहीं दोस्तों, सभी और अपनी परिवार की जान बचाने के लिए ईशान उठाएगा बड़ा कदम और कहानी में आएगा ज़बरदस्त मोड़। तो आप सब और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।